महाराष्ट्र में पिछले साल की तुलना में इस साल ग्रीष्मकालीन प्याज के रकबे में गिरावट आई है। कहा जा रहा है कि उत्तरी महाराष्ट्र के चार जिलों में प्याज के क्षेत्र में 40 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है। इन जिलों में नासिक, धुले, नंदुरबार और जलगांव का नाम शामिल है। ग्रीष्मकालीन प्याज की रोपाई नवंबर और जनवरी के बीच होती है और कटाई मार्च में शुरू होती है। अब ग्रीष्मकालीन प्याज की खेती समाप्त हो गई है। मिली जानकारी के मुताबिक पिछले साल उत्तरी महाराष्ट्र के चार जिलों में ग्रीष्मकालीन प्याज रोपण का क्षेत्र दो दशमलव पाँच शून्य लाख हेक्टेयर था। इसमें से अकेले नासिक जिले में दो दशमलव दो एक लाख हेक्टेयर में प्याज रोपा गया था और उत्पादन तिरपन लाख टन हुआ था। लेकिन कम बारिश के कारण इस साल ग्रीष्मकालीन प्याज के रोपण का क्षेत्र 5 फरवरी तक उत्तरी महाराष्ट्र जिले में घटकर एक दशमलव पाँच शून्य लाख हेक्टेयर रह गया है, जिसमें नासिक जिले में एक दशमलव दो छह लाख हेक्टेयर भी शामिल है, जो पिछले साल की तुलना में 40 प्रतिशत कम है। चूंकि ग्रीष्मकालीन प्याज की शेल्फ लाइफ छह महीने से अधिक होती है, इसलिए किसान बेहतर कीमत पाने की उम्मीद से ग्रीष्मकालीन प्याज का भंडारण करना पसंद करते हैं। वे पैसे की आवश्यकता के अनुसार अपनी उपज को थोक बाजारों में बेचने के लिए लाते हैं। चूंकि मई से अक्टूबर की अवधि में प्याज की कोई नई फसल नहीं होती है, इसलिए किसानों द्वारा संग्रहित ग्रीष्मकालीन प्याज इस अवधि के दौरान बाजार की मांग को पूरा करता है। राज्य कृषि विभाग के अनुसार पिछले साल मानसून के दौरान कम बारिश के कारण इस साल उत्तरी महाराष्ट्र के चार जिलों में ग्रीष्मकालीन प्याज की खेती पिछले साल की तुलना में 40 प्रतिशत कम हो गई है। नासिक प्याज का प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। पिछले वर्ष 2022 से 23 नासिक जिले में ग्रीष्मकालीन प्याज का रोपण दो दशमलव दो एक लाख हेक्टेयर था, लेकिन इस वर्ष 2023 से 24 ग्रीष्मकालीन प्याज का रोपण घटकर एक दशमलव दो छह लाख हेक्टेयर रह गया है। धुले जिले में ग्रीष्मकालीन प्याज की खेती पिछले साल के 16,000 हेक्टेयर से घटकर इस साल 14,326 हेक्टेयर रह गई है। जलगांव जिले में ग्रीष्मकालीन प्याज की खेती पिछले साल के 9,481 हेक्टेयर से घटकर इस साल 6,841 हेक्टेयर रह गई है। नंदुरबार जिले में ग्रीष्मकालीन प्याज का रोपण पिछले साल के 2,108 हेक्टेयर से मामूली बढ़कर इस साल 2,826 हेक्टेयर हो गया है। ग्रीष्मकालीन प्याज की खेती में गिरावट के साथ इस वर्ष उत्पादन घटकर 35 लाख टन होने का अनुमान है। ऐसे में जानकारों का कहना है कि इसका असर महंगाई पर भी पड़ सकता है। प्याज की कीमतों में बढ़ोतरी हो सकती है। Bureau report, market times TV.